तो प्यारे बच्चों आगे हम देखेंगे <clears throat> क्वेश्चन नंबर एट का सेकंड, है ना बच्चों। सेकंड तो अगर आप देखो तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का पहला क्वेश्चन हमने सेम ऐसे किया था, जहाँ पे फाइव था, टू और था और थ्री था। इसमें लॉजिक मैंने बताया था बच्चों कि जब भी किसी कोई एक एंगल, जैसे यहाँ पे है सेवन ए, दो एंगल्स को जोड़ने पर मिले चार तीन सात, तो आप बड़े वाले एंगल से शुरुआत करोगे, है ना बच्चों। हम बोलेंगे सिंस हमें पता है कि टेन सेवन ए यहाँ शुरुआत करनी है, इज इक्वल टू को हम क्या लिख सकते हैं बच्चों, टेन लिख सकते हैं, सेवन ए को लिख सकते हैं प्यारे बच्चों four A plus three A, है ना। सिक्स का फर्स्ट क्वेश्चन बच्चों सेम यही था, वहाँ पे फाइव ए था, थ्री ए था और टू ए था, तो पाँच कैसे बनेगा, तीन दो पाँच, तो यहाँ भी चार और तीन को जोड़ने से सात मिलता है। तो जो बड़ा वाला एंगल है बच्चों वहाँ से हम शुरुआत करते हैं। तो प्यारे प्यारे बच्चों यहाँ पे हम बोलेंगे कि since we know that tan A plus B का, टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, होता है टेन ए और प्लस टेन बी अपॉन में वन माइनस टेन ए और टेन बी, है ना बच्चों। तो यहाँ से क्या बन जाएगा, टेन ए, ए के स्थान पे है प्यारे बच्चों फोर ए और बी के स्थान पे है थ्री ए, तो टेन ए मतलब tan four A, tan B मतलब tan three A upon one तो वन माइनस तो माइनस, टेन ए मतलब टेन फोर ए और टेन बी मतलब टेन थ्री ए। यहाँ पे है प्यारे बच्चों टेन का सेवन ए। अब क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, इसका गुणा इससे होगा बच्चों और इसका गुणा इससे होगा, है ना। तो अपन क्या करते हैं, इसका गुणा इससे करते हैं प्यारे बच्चों, तो टेन हमारा जो सेवन ए है, seven A into one minus tan four A और टेन थ्री ए प्यारे प्यारे बच्चों। फिर वन का गुणा इससे होगा तो वन का गुणा इससे करेंगे यही आएगा, तो बच्चों टेन फोर ए और प्लस टेन थ्री ए, ठीक है प्यारे बच्चों। अब टेन सेवन ए का अंदर गुणा करेंगे तो टेन सेवन ए का वन से गुणा tan seven A minus tan seven A का इससे गुणा tan seven A, tan four A और tan three A is equal to यहाँ प्यारे बच्चों टेन फोर ए और प्लस टेन का थ्री ए, ठीक है प्यारे बच्चों। अब देखो जो प्रूव्ड करना है उसमें क्या चाहिए, उसमें कहता है कि आप प्रूव्ड करो <clears throat> tan seven A, tan four A, tan three A एक साइड रहे, है ना, एक साइड रहे, जो इंटू वाला है वो एक ही साइड रहे, मतलब इसको हम उधर साइड ले जाते हैं और इसको इधर साइड लाते हैं, ठीक है ना। और seven A minus four A और माइनस थ्री ए है, तो प्यारे बच्चों अपन क्या करते हैं, टेन का सेवन ए यहाँ रखे रहने देते हैं, ठीक है ना। इस टेन फोर ए को इधर लाएंगे तो माइनस का टेन फोर ए बन जाएगा, इस टेन थ्री को इधर लाएंगे तो माइनस का टेन थ्री ए बन जाएगा, इज इक्वल टू इस पूरे पोर्शन को उठा के उधर ले जाएंगे बच्चों तो माइनस है तो प्लस बन जाएगा, तो tan seven A है ना, और टेन फोर ए है ना, और टेन थ्री ए। प्यारे प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों को यहाँ तक अगर कोई दिक्कत हो, किसी प्रकार की समस्या हो तो ज़रूर बताएं, है ना। रफ करने वाला कहाँ गया, ये हुआ। तो अभी देखते हैं बच्चों आगे। अब तो प्रूव्ड ही हो गया लगभग, लगभग क्या प्रूव्ड ही हो गया, बस उल्टा लिखा हुआ है, है ना। ये वाला पोर्शन इसको अपन इधर कर दें, उसको उधर कर दें, तो इसको इधर लिखते हैं बच्चों, तो हो जाएगा टेन का सेवन ए और टेन का फोर ए और टेन का three A is equal to, इसको उधर ले जाओ पूरा का portion, tan seven A minus tan four A और माइनस का टेन थ्री ए। अपन बोलेंगे बच्चों P R O V E D, hence proved कर सकते हो या फिर इति सिद्धम बोल सकते हो। अब बच्चों क्वेश्चन नंबर सेवन का जो सेकंड थर्ड क्वेश्चन है वो भी बच्चों, वो भी बच्चों, अच्छा सॉरी, अपना जो ये क्वेश्चन था वो किस क्वेश्चन के जैसा था बच्चों, सिक्स के फर्स्ट के जैसा नहीं था, ये था हमारे किसी एक क्वेश्चन के जैसा, मतलब कि किसके जैसा था, अरे कहाँ गया, कोई क्वेश्चन दिखाओ भाई, इसके जैसा क्वेश्चन दिखेगा तब ना। हाँ ये क्वेश्चन था बच्चों सिक्स के सेकंड के जैसा, ये क्वेश्चन था बच्चों सिक्स के सेकंड के जैसा। अब जो हमारा एट्थ का थर्ड है बच्चों, जो हमारा एट्थ का थर्ड है वो सेम है क्वेश्चन नंबर, क्वेश्चन नंबर सिक्स के फर्स्ट के जैसा। जो इस क्वेश्चन नंबर एट्थ का जो थर्ड है प्यारे बच्चों, जो अपन अभी करने वाले हैं, ये क्वेश्चन है कॉस नाइन डिग्री और प्लस कॉस पैंतालीस, सॉरी कॉस नाइन डिग्री और प्लस साइन नाइन डिग्री, है ना, साइन नाइन डिग्री अपॉन प्यारे बच्चों कॉस का नाइन डिग्री और माइनस साइन का nine degree is equal to prove करना है टेन का चौवन डिग्री, है ना। तो बच्चे हमने इस पर लॉजिक क्या बताया था आपको, ये सेम क्वेश्चन सिक्स का फर्स्ट है, सेम नहीं मतलब वहाँ पे कुछ और है नौ के स्थान पे, यहाँ पे नौ है। तो हमने एक लॉजिक किया बताया था कि आपको क्या चाहिए, आपको चाहिए साइन कॉस के मिक्सचर से टेन, और जब भी साइन कॉस के मिक्सचर से टेन चाहिए हो बच्चों, देखो ऐसा करेंगे, लेफ्ट हैंड साइड से बताना नहीं चाहिए, बता रहा हूँ, लेकिन लेफ्ट हैंड साइड क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है कॉस नाइन डिग्री और प्लस साइन नाइन डिग्री अपॉन प्यारे बच्चों कॉस नाइन डिग्री और माइनस का साइन नाइन डिग्री। तो प्यारे बच्चों लेफ्ट हैंड साइड ये है, है ना, हमें लाना क्या है, टेन लाना है। हमने एक लॉजिक बताया है आपको कि जब भी आपको साइन और कॉस के मिक्सचर से टेन चाहिए हो, है ना, साइन और कॉस के मिक्सचर से टेन चाहिए हो, ये लॉजिक एकदम से ध्यान रखो बच्चों, टेन थीटा बराबर साइन थीटा बटे कॉस थीटा है। जब भी आपको साइन कॉस के मिक्सचर से टेन चाहिए हो बच्चों, तो उस पूरे समीकरण में, उस पूरे एक्सप्रेशंस में आप कॉस थीटा का भाग दोगे, है ना। जब भी साइन कॉस के मिक्सचर से टेन चाहिए हो तो अपन कॉस का भाग देते हैं। तो बस अंश और हर में कॉस का भाग दे दो, तो अंश में भाग देंगे तो कॉस नाइन डिग्री और प्लस साइन नाइन डिग्री अपान में प्यारे बच्चों कॉस नाइन डिग्री का भाग दे दिया, है ना, कॉस नाइन डिग्री का भाग दे दिया। ऐसे ही प्यारे बच्चों यहाँ पे है कॉस नाइन डिग्री और माइनस का साइन नाइन डिग्री अपान में अपन ने कॉस नाइन डिग्री का भाग दे दिया। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अभी अपन क्या करेंगे, अभी अपन यहाँ पे करते हैं तो इज इक्वल टू हो जाएगा कॉस नाइन बटे कॉस नाइन, है ना। क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, कॉस नाइन डिग्री बटे, है ना, कॉस का नाइन डिग्री, अब प्लस तो प्लस, है ना, साइन का नाइन डिग्री बटे क्या हो जाएगा बच्चों, साइन का, सॉरी कॉस का नाइन डिग्री। ये कैसे किया मैंने, स्प्लिट कर रहा हूँ ना, आपको कई बार बोल चुका हूँ, अगर a plus B upon C हो तो आप एक बार a अपॉन सी कर सकते हो, एक बार b अपॉन सी कर सकते हो। तो एक बार इस कॉस के अपॉन में ये कॉस, एक बार इस साइन के अपॉन में ये कॉस, ऐसे पूरा अपॉन किया बच्चों। यहाँ भी स्प्लिट करेंगे, अलग अलग करेंगे, cos nine degree upon cos nine degree, cos nine degree upon cos का नाइन डिग्री और माइनस साइन का नाइन डिग्री अपॉन कॉस का नाइन डिग्री, साइन का नाइन डिग्री अपॉन कॉस का नाइन डिग्री, है ना बच्चों। <clears throat> तो अब अगर हम देखें तो कॉस नाइन से cos nine cancel, cos nine से कॉस नाइन कैंसिल, तो इज इक्वल टू कॉस से कॉस कैंसिल वन है, प्लस तो प्लस है, साइन नाइन बटे कॉस नाइन हो जाएगा टेन नाइन डिग्री अपॉन ये वन हो गया, माइनस तो minus, sine nine upon cos nine हो जाएगा टेन नाइन डिग्री। यहाँ हम बोलेंगे सिंस, है ना, क्या बोलेंगे, since tan theta is equal to sine theta upon cos theta, है ना। तो इसीलिए अगर sine theta upon cos theta is equal to tan theta होता है तो sine nine upon cos nine is equal to tan nine होगा प्यारे प्यारे बच्चों। तो बस हो गया, कहानी ख़त्म यहाँ से। अब अगर देखा जाए हमें क्या चाहिए, टेन चौवन चाहिए, अपने पास क्या है, नौ है, कितना अंतर है, पैंतालीस का अंतर है। पैंतालीस कहाँ मिलता है, वन में पैंतालीस मिल जाता है। ये बात आपको ध्यान रखनी है बच्चों। इसको आप कैसे लिखोगे, वन को वन लिखोगे और प्लस ये एकदम तरीका जो है दिमाग में बैठाओ, ऐसा होगा तो ऐसा करना पड़ेगा। अपने पास टेन नाइन है, चाहे चौवन, तो चौवन और नौ में पैंतालीस कम है, है ना, पैंतालीस कम है, तो पैंतालीस कहाँ से मिलेगा, वन से मिलेगा। क्यों? क्योंकि टेन वन टेन पैंतालीस इक्वल टू वन होता है। ऐसे इस वाले वन को वन कर दें, माइनस इस टेन नाइन को हम वन इंटू टेन नाइन कर सकते हैं कि नहीं कर सकते? कर सकते हैं ना बच्चों, बिल्कुल कर सकते हैं अपन। तो अब फिर अपन बढ़ते हैं बच्चों आगे, तो यहाँ पे इज इक्वल टू, अब हम यहाँ बोलेंगे कि सिंस वी नो दैट जो हमारा टेन पैंतालीस डिग्री होता है वो वन होता है। इसका मतलब हम वन के स्थान पे टेन पैंतालीस कर सकते हैं। तो वन के स्थान पे बच्चों टेन पैंतालीस डिग्री करेंगे और प्लस यहाँ पे टेन नाइन डिग्री है, अपॉन तो अपॉन, इस वन के स्थान पे वन रहने दो, माइनस इस वन के स्थान पे बच्चों टेन पैंतालीस कर दो और यहाँ पे है टेन नाइन। बच्चों आप बोलोगे कि फिर से आप वही बोलोगे कि इस वन के स्थान पे टेन पैंतालीस किया है, इस वन के स्थान पे टेन पैंतालीस किया है, इस वन के स्थान पे क्यों नहीं किया है। तो प्यारे बच्चों आप सबको पता है कि टेन ए प्लस बी का जो फार्मूला होता है वो फार्मूला इसी पैटर्न में होता है। होता है बच्चों tan A plus tan B upon one minus tan A और टेन बी। फार्मूले में यहाँ वन रहता ही है, इसलिए अपन ने वन कर दिया। तो बच्चों ये मुझे दिखाई दे रहा है टेन ए के जैसे, है ना, टेन ए के जैसे ये दिखाई दे रहा है हमें टेन बी के जैसे, वन माइनस ये हुआ टेन ए और टेन बी। तो यहाँ पे अगर टेन ए प्लस बी ये होता है तो उस फार्मूले के हिसाब से यहाँ होगा टेन ए प्लस बी, है ना, टेन ए प्लस बी, तो ए के स्थान पे है पैंतालीस, मतलब टेन पैंतालीस प्लस बी क्या है नाइन, तो बच्चों पैंतालीस प्लस नाइन क्या होता है चौवन डिग्री होता है, is equal to right hand side. तो लेफ्ट हैंड साइड लेकर चले थे अपन और राइट हैंड साइड अपन लेकर आ गए। तो बच्चों ये क्वेश्चन नंबर थर्ड। अब जो सिमिलर क्वेश्चन है अपन नहीं करेंगे प्यारे बच्चों। तो अब हमारे पास है क्वेश्चन नंबर इसका फोर्थ, है ना, एट्थ का है फोर्थ बच्चों, ये फोर्थ नंबर कर दें इस वीडियो में, फिर अपन देखेंगे कोई ये क्वेश्चन अगले वीडियो में बच्चों, है ना। तो अब देखो जो क्वेश्चन नंबर फोर्थ है हमारे पास, वो फोर्थ क्या है क्वेश्चन, बड़ा क्वेश्चन दिख रहा है लेकिन इतना बड़ा नहीं होगा, है ना। क्वेश्चन कहता है कि sine of A plus B, है ना, sine of A plus B और प्लस साइन ए, है ना, और प्लस साइन ए और फिर plus sine of A minus B, plus sine of A minus B, फिर अपॉन, अपॉन में है कॉस की कहानी वही, cos of A plus B, cos of A plus B, है ना बच्चों, cos of A plus B, और फिर प्यारे बच्चों है कॉस ए और कॉस ऑफ ए और प्लस करके है कॉस ए और प्लस करके है cos of A minus B. यहाँ तक कोई दिक्कत प्यारे बच्चों को? प्यारे बच्चों कोई दिक्कत रहे तो बताया करो, हमें प्रूव्ड करना है टेन ए। तो सबसे पहला काम बच्चों क्या करते हैं अपन, लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, हल करेंगे और बोलेंगे लेफ्ट हैंड साइड लेने पर टेकिंग लेफ्ट हैंड साइड। तो बच्चों लेफ्ट हैंड साइड क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है साइन ए प्लस बी और फिर प्लस है साइन ए और फिर प्लस है साइन ए माइनस का बी, अपॉन में यहाँ बच्चों है कॉस ए प्लस बी और फिर है प्लस का कॉस ए और फिर प्लस है प्यारे बच्चों कॉस का ए माइनस बी, ठीक है ना। आगे बढ़ जाएं तो is equal to sine A plus B क्या होगा बच्चों, हो जाता है साइन ए और कॉस बी और प्लस कॉस ए और साइन बी। ये हो गया बच्चों साइन ए प्लस बी का फार्मूला इतना। फिर प्लस तो प्लस, फिर बच्चों है साइन ए तो साइन ए कर दिया, फिर प्लस तो plus, sine A minus B का फार्मूला है बच्चों साइन ए और कॉस बी माइनस तो माइनस और कॉस ए और साइन बी। ये फार्मूला अपन जानते हैं, अपॉन है तो अपॉन करेंगे। फिर बच्चों कॉस ए प्लस बी का फार्मूला होता है कॉस ए और कॉस बी प्लस है, कॉस का व्यवहार उल्टा तो माइनस और फिर साइन ए और साइन बी। ऐसे बच्चों प्लस यहाँ पे है कॉस ए और फिर प्लस ये हो जाएगा बच्चों कॉस ए और कॉस बी, माइनस है तो प्लस और फिर बच्चों साइन ए और साइन बी। ठीक है प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों कोई दिक्कत हो तो ज़रूर से ज़रूर बताते चलो, है ना। अब अगर देखा जाए तो cos A sine B plus minus का है और यहाँ cos A sine B plus का है। ऐसे प्यारे बच्चों sine A sine B minus का है और यहाँ sine A sine B plus का है। ठीक है प्यारे बच्चों, तो अब अगर देखा जाए तो हमारे पास क्या है, ठीक है, ये वाला साइन ए है, ठीक है, या फिर ऐसा कर लो एक साइन ए कॉस बी एक और साइन ए कॉस बी, कितना हो गया बच्चों टू हो गया और साइन ए हो गया और कॉस बी हो गया, फिर प्लस ये वाला प्यारे बच्चों साइन ए हो गया, अपॉन में एक कॉस ए कॉस बी एक और कॉस ए कॉस बी, कितना हो गया बच्चों, हो गया टू कॉस ए और कॉस बी और फिर एक बचा है प्लस का कॉस ए। प्यारे प्यारे बच्चों, ठीक है ना, यहाँ तक अगर कोई समस्या किसी भी प्रकार की समस्या है तो प्यारे बच्चों आपको ज़रूर से ज़रूर बताना है, ठीक है ना, आपको ज़रूर से ज़रूर बताना है, क्या कहते हैं, आगाह करना है, है ना, गुमराह नहीं करना है बच्चों, ठीक है। तो अब देखो, अब कुछ बच्चे यहाँ टू से टू कैंसिल कर देते हैं, कितनी गलत बात है। अगर टू दोनों से कॉमन होता तो कैंसिल हो जाता, अभी तो ये टू इससे लगा हुआ है, इस टू का इससे हिसाब किताब बाकी है बच्चों, तो ऐसा अपन कैंसिल नहीं करते, भूल के भी ध्यान रखना, ठीक है प्यारे बच्चों। तो अगर अपन अब देखें तो इसमें क्या कॉमन है बच्चों, साइन कॉमन है, इसमें क्या कॉमन है बच्चों, कॉस कॉमन है। तो अपन ये कॉमन ही निकालें, साइन और कॉस निकाल लेते हैं बच्चों कॉमन। तो क्या बचेगा, ऊपर से अगर अपन साइन कॉमन निकाल लें, है ना बच्चों, इज इक्वल टू, अगर अपन यहाँ से साइन कॉमन निकाल लें बच्चों तो आ जाएगा two cos B, sorry sine क्या कॉमन निकाल रहे हो, साइन ए यहाँ भी साइन ए यहाँ भी, तो बच्चों साइन ए कॉमन निकाल रहे हैं, तो अंदर बचेगा बच्चों two cos B plus one upon, यहाँ पे क्या कॉमन बच्चों, कॉस ए कॉमन है, कॉस ए कॉमन है, तो यहाँ से अगर अपन कॉस ए कॉमन निकाल लें तो टू है ना, कॉस ए कॉमन निकल गया तो टू कॉस बी, तो टू कॉस बी और प्लस का वन बचेगा। बच्चों ये दोनों क्या हुए, कैंसिल हो गए। तो इज इक्वल टू हम क्या बोलेंगे, हम बोलेंगे since sine theta upon cos theta is equal to क्या होता है, tan थीटा होता है। तो sine A upon cos A क्या होगा बच्चों, टेन ए हो जाएगा, is equal to right hand side. यही हमको प्रूव करना था। तो वही कहता हूँ बच्चों कि बहुत आसान है, अगर आप थोड़ा सा दिमाग लगाओगे तो आप कर ले जाओगे, आपको ज़्यादा कुछ करना ही नहीं है। तो इसका मैं लगे हाथ अब फिफ्थ भी कर देता हूँ, अगर बचा होगा वीडियो का टाइम तो हो जाएगा, नहीं बचा होगा तो वीडियो बंद हो जाएगा। ये बच्चों डी एस एल आर मेरा मात्र तीस मिनट का वीडियो रिकॉर्ड करता है, तो अगर क्वेश्चन पूरा नहीं हुआ तो इसके जस्ट अगले वीडियो में यहाँ से अपन शुरू कर देंगे। ठीक है बच्चों, जल्दी कराता हूँ वैसे मैं। अब क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है बच्चों, कहता है सिद्ध करो, सिद्ध कीजिए कि cos alpha minus beta upon cos alpha है ना, cos alpha cos beta is equal to tan alpha, tan alpha plus cot beta, tan alpha plus cos beta, cot beta. तो बच्चों लेफ्ट हैंड साइड लेते हैं। लेफ्ट हैंड साइड क्या है, लेफ्ट हैंड साइड है cos alpha minus beta upon है प्यारे बच्चों कॉस अल्फा और कॉस बीटा। प्यारे प्यारे बच्चों हमें पता है, सिंस वी नो दैट, हमारा जो कॉस ए माइनस बी होता है वो होता है बच्चों कॉस ए है ना, कॉस बी माइनस है तो प्लस, और फिर बच्चों साइन ए और साइन बी है ना प्यारे बच्चों। तो cos alpha minus cos beta हो जाएगा बच्चों कॉस अल्फा और फिर कॉस बीटा माइनस है तो प्लस, और फिर कॉस और फिर साइन अल्फा और प्यारे बच्चों साइन का बीटा। अपॉन में गए तो प्यारे बच्चों यहाँ पे है कॉस अल्फा और क्या है कॉस बीटा। तो प्यारे प्यारे बच्चों एक बार मैंने क्या बोला, स्प्लिट करना सीखो, A plus B upon C हो तो एक बार ए अपॉन सी कर सकते हैं और एक बार बी अपॉन सी कर सकते हैं। तो एक बार इस पूरे के अपॉन में ये पूरा कर सकते हैं, ये ए हुआ, ये बी हुआ, ये सी हो गया। तो प्यारे बच्चों कॉस अल्फ़ा और कॉस बीटा के अपॉन में कॉस अल्फ़ा और कॉस बीटा है ना, ऐसे प्लस तो प्लस, फिर प्यारे बच्चों साइन अल्फ़ा और साइन बीटा के स्थान में कुछ मिस्टेक तो नहीं कर रहा हूँ मैं, है ना, कुछ मिस्टेक वैसे नहीं हो रही है। तो फिर कैंसिल आउट कैसे होगा, ये, ये कहाँ से, ये गलत लिखा मैंने यार, क्वेश्चन ही गलत लिखा। कॉस अल्फ़ा और साइन बीटा है बच्चों, यहाँ पे क्या है, कॉस अल्फ़ा और साइन बीटा है, तभी तो कहूँ प्रूव्ड कैसे हो पाएगा फिर। ये मैंने क्वेश्चन गलत लिख दिया, कॉस अल्फ़ा और साइन बीटा है। एक तो समय कम है इस क्वेश्चन के लिए और क्वेश्चन गलत लिख रहा हूँ, तो कॉस अल्फ़ा और साइन बीटा है प्यारे बच्चों, तो यहाँ भी क्या हो जाएगा, कॉस अल्फ़ा और साइन बीटा। प्यारे बच्चों कॉस अल्फ़ा से cos alpha cancel, sine beta से साइन बीटा कैंसिल। तो प्यारे प्यारे बच्चों यहाँ कॉस बीटा आप यहाँ पे लिख दो कि since we know that sine theta अब बटे कॉस थीटा बराबर क्या होता है, tan थीटा होता है। लेकिन इसका उल्टा हो अगर कॉस थीटा बटे साइन थीटा, वो होता है बच्चों कॉट थीटा। तो बस ऐसे ही कॉस बीटा बटे साइन बीटा, कॉस बटे साइन मतलब कॉट हो जाएगा बच्चों बच्चों कॉट बीटा और प्लस साइन अल्फा बटे कॉस अल्फा हो जाएगा बच्चों टेन अल्फा। इसको व्यवस्थित करके लिख लें बच्चों, तो टेन अल्फा पहले कर लें और प्लस का कॉट बीटा बाद में कर लें, तो बच्चों आ गया हमारा राइट हैंड साइड। तो is equal to right hand side P R O V E D. अभी बच्चों वीडियो चल रहा है, अभी तीस मिनट नहीं हुआ है। तो इसका जो हमारा क्वेश्चन नंबर फोर्थ है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्थ भी सेम है क्वेश्चन नंबर सिक्स के फर्स्ट के जैसे, क्वेश्चन नंबर सिक्स के फर्स्ट के जैसे, या फिर यूँ कहें कि क्वेश्चन नंबर अपने जो अपन ने किया एट्थ का उसके थर्ड के जैसे। तो प्यारे बच्चों कर लेना। तो क्वेश्चन नंबर एट ख़त्म होता है, अब मात्र बचा है क्वेश्चन नंबर नाइन जो अगले वीडियो में ख़त्म कर दूंगा और ये एक्सरसाइज हमारी पूरी हो जाएगी प्यारे प्यारे बच्चों। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।